नमस्कार दोस्तों, आप लोग को Johar Exam में स्वागत है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, आज हम लोग Jharkhand Mahila Supervisor का दोस्तों जो आप लोग को Gk/GS है, Gk/GS में आप लोग को ट्वेंटी क्वेश्चन पूछा जाएगा दोस्तों। कितना क्वेश्चन? तो ट्वेंटी क्वेश्चन। तो चलिए दोस्तों, आज हम लोग Gk/GS का एमसीक्यू करते हैं दोस्तों, और आप लोग जरूर बताइएगा ये बीस question top most important question है दोस्तों। आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा कि बीस क्वेश्चन में आप लोग कितना सही कर पा रहे हैं, समझे? अपने ईमानदारी से बताइएगा कि बीस क्वेश्चन में आप कितना सही कर पा रहे हैं, पंद्रह, सोलह, सत्रह जो भी है, दस, कितना भी आप सही कर पा रहे हैं, आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए, बताइएगा कि Gk/GS में कितना क्वेश्चन सही कर पा रहे हैं। तो चलिए क्वेश्चन की ओर देखिए दोस्तों, अगर आप लोग Jharkhand Mahila Supervisor है ना दोस्तों, आप लोग Johar Exam में संपर्क करके सोशोलॉजी, साइकोलॉजी, होम साइंस और एक हिंदी पेपर है, हिंदी पेपर टू का आप लोग टेस्ट सीरीज प्राप्त कर सकते हैं दोस्तों। Johar Exam में संपर्क करके जो टोटल दस सेट आप लोग को तीनों सब्जेक्ट में और हिंदी को में भी दस सेट दिया जाएगा दोस्तों। जो सोशोलॉजी, साइकोलॉजी, होम साइंस, ये चारों सब्जेक्ट में आप लोग को टोटल दस सेट दिया जाएगा दोस्तों। टू हंड्रेड में आप लोग को संपर्क करके Johar Exam में आप लोग ले सकते हैं, क्योंकि आप लोग का टाइम है अभी टेस्ट सीरीज लगाने का दोस्तों। अभी बहुत ही कम दिन बचा है दोस्तों, जो पंद्रह से बीस दिन हो। देखिए कि कभी भी आप लोग को नोटिफिकेशन आ जाएगा डेट लेडीज सुपरवाइजर का कि जुलाई के लास्ट में एग्ज़ाम होने वाला है, इसीलिए आप लोग को ऑनलाइन मोड में होने वाला है दोस्तों। इसीलिए आप लोग जोर शोर से तैयारी करते रहिए दोस्तों महिला Jharkhand Mahila Supervisor का, क्योंकि आप लोग को जुलाई के लास्ट में होने वाला है। आप लोग को देखिए एक सप्ताह के अंदर कभी भी या आज भी आप लोग को नोटिफिकेशन कभी भी आ सकता है दोस्तों, क्योंकि आज सैटरडे है, आज भी आ सकता है। तो एक सप्ताह जो सोमवार, मंगलवार, बुधवार, ये तीनों दिन में कभी भी Jharkhand Mahila Supervisor का एग्जाम डेट आ सकता है। तो इसीलिए आप लोग जोर शोर से तैयारी में करते रहिए और टेस्ट सीरीज लगाते रहिए दोस्तों। और अपना देखिए कि टेस्ट सीरीज में आप लोग कितना सही कर पा रहे हैं, कि वन फिफ्टी में आप लोग हंड्रेड क्वेश्चन सही कर पा रहे हैं कि नहीं। अपना सब्जेक्ट में देखिए कि कितना क्वेश्चन सही कर पा रहे हैं। आप लोग मॉक टेस्ट लगाइएगा तब ना पता चलेगा दोस्तों। इसलिए आप लोग को अभी यह मॉक टेस्ट, मॉक टेस्ट लगाना जरूरी है, इसलिए आप लोग मॉक टेस्ट प्रैक्टिस करते रहिए, क्योंकि आप लोग हर डेली में एक एक मॉक टेस्ट भी लगाएगा ये तो आप लोग को अभी दस से पंद्रह दिन लग जाएगा। इसलिए आप लोग मॉक टेस्ट लगाना आप लोग को जरूरी है दोस्तों। उससे पता चलेगा कि अपना तैयारी कितना हो, किस लेवल पर है। तो चलिए हम लोग क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं दोस्तों, Gk/GS का वही एमसीक्यू।
देखिए फर्स्ट क्वेश्चन में है दोस्तों, पड़ोसी देश से रिलेटेड रिलेटेड क्वेश्चन है। तो क्या है, कौन सा देश त्रिपुरा को, कौन सा देश है जो त्रिपुरा को पश्चिम और उत्तर और दक्षिण ओर से घिरा हुआ है? कौन है दोस्तों? बांग्लादेश, भूटान, नेपाल, म्यांमार। तो कौन सा देश है दोस्तों? ये बांग्लादेश है जो त्रिपुरा को तीनों ओर से घिरा हुआ है, इसीलिए त्रिपुरा का नाम पड़ गया त्रिपुरा दोस्तों। कौन घेरा है? ये बांग्लादेश। अब देखिए दोस्तों, त्रिपुरा जो है तो सीमा कितना, सीमा की लंबाई कितनी है दोस्तों? आठ सौ छप्पन किलोमीटर। कितनी है दोस्तों? आठ सौ छप्पन किलोमीटर है। कितना? आठ सौ छप्पन किलोमीटर। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए क्या है, वह आंदोलन जिसे दिल्ली चलो आंदोलन भी कहा गया, तो वह कौन सा आंदोलन है जिसे दिल्ली चलो आंदोलन कहा गया दोस्तों? तो ये आप लोगों को कौन सा आंदोलन है? व्यक्तिगत सत्याग्रह आंदोलन है। कौन सा आंदोलन है? व्यक्तिगत सत्या सत्याग्रह आंदोलन है। जो विनोबा भावे, जो व्यक्तिगत सत्याग्रह प्रथम कौन चलाए थे दोस्तों? तो ये विनोबा भावे और दूसरे चलाए थे जवाहरलाल नेहरू जी ने चलाए थे व्यक्तिगत सत्याग्रह आंदोलन। तो दिल्ली चलो आंदोलन का भी कहा गया है दोस्तों, इसे क्या कहा गया? तो व्यक्तिगत सत्याग्रह। आगे चलिए नेक्स्ट। देखिए क्या है पुस्तक सत्यार्थ। आप लोग को पुस्तक से भी एक क्वेश्चन देखने के लिए जो आप लोग को Gk/GS में जरूर मिलेगा दोस्तों, इसीलिए पुस्तक को भी आप लोग कर लीजिएगा अच्छे तरीके से। जितना भी मोस्ट इम्पोर्टेंट जो पुस्तक है आप लोग जरूर कर दीजिएगा। देखिए पुस्तक है क्या, सत्यार्थ प्रकाश किसके द्वारा लिखी गई है? तो ये जो पुस्तक है सत्यार्थ प्रकाश, ये किसके द्वारा लिखी गई? स्वामी दयानंद, स्वामी विवेकानंद, सरोजिनी सरोजिनी नायडू या कालिदास द्वारा। तो ये कविता किसके द्वारा लिखा गया है दोस्तों? तो ये पुस्तक लिखा गया है दोस्तों आप लोग को स्वामी स्वामी दयानंद के द्वारा लिखी गई है। ये पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? तो स्वामी दयानंद के द्वारा लिखी गई है दोस्तों। अब देखिए दोस्तों, एक तरफ है देश और एक तरफ राजधानी, तो इसमें सुमेलित कौन सा नहीं है दोस्तों? इसमें कौन सा एक चारों में से एक सुमेलित नहीं है दोस्तों? तो इसमें चारों में से कौन सा एक सुमेलित नहीं है? तो देखिए दोस्तों, पोलैंड, तो पोलैंड की राजधानी क्या है दोस्तों? तो पोलैंड का वर्सा है। तो ये तो सही है दोस्तों, कौन है? वर्सा है। और बोनस बोस्निया हर्जेगोविना का राजधानी क्या है दोस्तों? सरायेवो है। इसका सही है दोस्तों इसका। अब देखें गुयाना, गुयाना का कहाँ है दोस्तों इसका राजधानी? तो इसका राजधानी है दोस्तों जॉर्ज टाउन है। कहाँ है? जॉर्ज टाउन है। कहाँ पर है इसका? जॉर्ज टाउन है। तो यही तो आपको क्वेश्चन के मुताबिक ये तो राइट आंसर हो गया। अब देखिए सीरिया का दस दमिश्क है दोस्तों, दमिश्क, तो सीरिया का ये दमिश्क है दोस्तों इसका राजधानी। तो आप लोग को राजधानी से भी एक क्वेश्चन आप लोग को जरूर देखने के लिए मिलेगा दोस्तों, इसलिए देश और राजधानी और मुद्रा आप लोग जरूर कर लीजिएगा। एक एग्जाम से जाने से पहले एक दो दिन पहले ये आप लोग को जरूर देख लीजिएगा। राजधानी हो गया, पुस्तक होगा, पंच पंचायती राज होगा, पंचवर्षीय योजना हो, हो गया, ये सब कृषि होगा, ये सब आप लोग जरूर एक बार देख लीजिएगा। आगे देखिए, अब देखिए क्या है येन, येन जो किस देश की मुद्रा है? तो येन किस देश की मुद्रा है? युगोस्लाविया का, मेक्सिको का, जापान का, थाईलैंड का। तो येन किस देश की मुद्रा है दोस्तों? तो युगोस्लाविया का है या मेक्सिको या जापान। तो ये किसका है? येन। तो मुद्रा किस देश का है दोस्तों? ये है आप लोग को, ये आप लोग को जापान का है। किसका है दोस्तों? तो ये जापान का है। किसका है? जापान का है। आगे देखिए जापान का मुद्रा क्या है दोस्तों? तो येन है आप लोग। और युगोस्लाविया इसका मुद्रा क्या है दोस्तों? तो आप लोगों को पता होगा इसका मुद्रा क्या है, तो डिनर है। क्या है? डिनर है। क्या है? डिनर है। अब देखिए मैक्सिको, तो मैक्सिको का मुद्रा क्या है दोस्तों? तो मैक्सिको का है पेसो। क्या है? पेसो। क्या है? पेसो मुद्रा का। क्या है? मैक्सिको का पेसो। अब देखिए थाईलैंड, तो थाईलैंड का मुद्रा क्या है दोस्तों? तो इसको है बृहत है। क्या है? बृहत। बृहत, इसको इंग्लिश में हम क्या बोल सकते हैं? बात। इसका मुद्रा क्या है दोस्तों? बात। किसका? थाईलैंड का, बृहत है। आगे देखिए देखिए नृत्य से संबंध है, वो आप लोग को कला और संस्कृति से भी क्वेश्चन पूछा जाएगा, इसीलिए देखिए नृत्य से है कि पनिहारी नृत्य का संबंध किस स्टेट से है, किस राज्य से है दोस्तों? तो पनिहारी नृत्य का संबंध किस राज्य से है? तो तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, राजस्थान, उड़ीसा। तो किस स्टेट से संबंधित है दोस्तों? तो ये है आप लोग को राजस्थान से है। किससे है दोस्तों? राजस्थान से। अब देखिए दोस्तों तमिलनाडु, तो तमिलनाडु का नृत्य क्या है दोस्तों? तो तमिलनाडु का एक आप लोग को मालूम होगा भारतनाट्यम, जो बहुत ही फेमस है दोस्तों, जो तमिलनाडु का शास्त्रीय नृत्य है। अब देखिए आंध्र प्रदेश का बात करते हैं, तो आंध्र प्रदेश का नृत्य क्या है दोस्तों? तो इसका है आप लोग को कुचिपुड़ी है। क्या है? एक कुचिपुड़ी, जो बहुत ही फेमस है दोस्तों, क्योंकि आंध्रा के लोगों ने कुचिपुड़ी ज़्यादा खाते हैं, इसीलिए याद रखिएगा कि कुचिपुड़ी किसका है दोस्तों? तो ये आप लोग को आंध्र प्रदेश का है। अब देखिए दोस्तों उड़ीसा का बात करते हैं, किसका? उड़ीसा का बात करते हैं। तो उड़ीसा का आप लोगों को तो पता होगा ओडिसी, ओडिसी एक फेमस नृत्य है दोस्तों, वहाँ का है ओडिसी। और एक राजस्थान का भी याद रखिएगा दोस्तों कालबेलिया, वहाँ का एक फेमस है दोस्तों कालबेलिया। कौन सा? कालबेलिया। कालबेलिया एक बहुत ही फेमस है दोस्तों, कहाँ का है? राजस्थान का। इसीलिए आप लोग इस सबको जरूर एक याद रखिए, क्योंकि आप लोग को एग्जाम में देखने के लिए जरूर मिलेगा। अब देखिए क्या है, भारत के राष्ट्रपति पर उनके कार्यकाल की समाप्ति से पूर्व महाभियोग लगाने के लिए किसकी अनुशंसा अनिवार्य है? तो किसकी अनुशंसा अनिवार्य है दोस्तों? तो आप लोगों को पता होगा संसद के दोनों सदन, कौन? राज्यसभा और लोकसभा सदन, दोनों का अनुशंसा अनिवार्य है दोस्तों, तब जाके राष्ट्रपति की समाप्ति पर पूर्व महाभियोग लगाने पर हो सकता है। तो लोकसभा और राज्यसभा दोनों की सहमति होना चाहिए दोस्तों। तो आगे चलिए नेक्स्ट। अब देखिए पृथ्वी तथा बाह्य अंतरिक्ष के बीच अंतिम रेखा क्या कहलाती? तो पृथ्वी और के बाह्य अंतरिक्ष जो अंतिम रेखा है उसको क्या कहते हैं दोस्तों? तो उसको क्या कहते हैं? आयन मंडल कहते हैं। क्या कहते हैं? आयन मंडल। जो पृथ्वी और बाह्य अंतरिक्ष के बीच अंतिम रेखा कौन है? तो ये आप लोगों को आयन मंडल है। कौन है? आयन मंडल।
अब देखिए क्वेश्चन है, अल्मा टीटी अलमाटिटी बांध किस नदी पर बना है? तो अलमाटिटी बांध किस नदी पर बना है दोस्तों? तो ये आप लोग को देखिए, तो ऑप्शन में क्या है, ऑप्शन इधर उधर हो गया है। तो ये अलमाटटी बांध किस नदी पर बना है? तो ये आप लोग को बना है दोस्तों कृष्णा नदी पर बना है। किस किस नदी पर? कृष्णा नदी पर बना है। आगे देखिए, अब देखिए मैकमोहन रेखा कब अस्तित्व में आई थी? तो मैकमोहन रेखा कब अस्तित्व में आई थी दोस्तों? तो ये आप लोगों को पता होगा, ये मैकमोहन कब आई थी? तो ये 1902 में, उन्नीस सौ बिरासी में, 1910 में, 1914 में। तो मैकमोहन रेखा कब अस्तित्व में आई थी? तो ये आई थी आप लोग को 1914 ईस्वी में आई थी मैकमोहन का रेखा का अस्तित्व। अब आगे देखिए, अब क्या है, भारत सरकार द्वारा प्रोजेक्ट एलिफेंट प्रारंभ किया गया था। तो कब प्रारंभ किया गया था दोस्तों प्रोजेक्ट एलिफेंट? तो ये उन्नीस सौ तिहत्तर में, उन्नीस सौ बिरासी, उन्नीस सौ चौदह या दो हज़ार दो में। तो ये कब प्रारंभ किया गया था दोस्तों भारत सरकार द्वारा प्रोजेक्ट एलिफेंट? तो ये आप लोगों को प्रारंभ किया गया था उन्नीस सौ, सॉरी दोस्तों, यहाँ उन्नीस सौ बानवे में इसको किया गया था। यहाँ ऑप्शन गलत है, कब किया गया था? उन्नीस सौ बानवे ईस्वी में इसको प्रारंभ किया गया था प्रोजेक्ट एलिफेंट। अब देखिए ये क्वेश्चन में क्या है, 1919 में महात्मा गांधी ने प्रस्तावित के खिलाफ एक राष्ट्रव्यापी सत्याग्रह आंदोलन चलाने का फैसला लिया था। तो वो कौन सा आंदोलन था दोस्तों? तो ये कौन सा था? तो ये आप लोगों को पता होगा रोलेट एक्ट। कौन सा है? रोलेट एक्ट, जो 1919 ईस्वी में स्टार्ट हुआ था दोस्तों रोलेट एक्ट, जो 6 अप्रैल 1919 ईस्वी में महात्मा गांधी ने रोलेट एक्ट के विरुद्ध में राष्ट्रीय व्यापारी आंदोलन की, राष्ट्रीय व्यापारी आंदोलन की शुरुआत की थी दोस्तों। कौन? महात्मा गांधी जी। आगे देखिए, अब देखिए किन राज्यों में, देखिए किन राज्यों में साझा होगा या दोस्तों सजा नहीं होगा, तो यहाँ क्या हो जाएगा? साझा हो जाएगा। क्या हो जाएगा? साझा। क्वेश्चन मिस्टेक हुआ है थोड़ा टाइपिंग में। तो देखिए किन राज्यों में सजा सजा नहीं होगा, सजा जो साझा उच्च न्यायालय है। तो कौन सा उच्च न्यायालय जो राज्य है दोस्तों वो साझा है? तो कर्नाटक और आंध्र प्रदेश, गुजरात और व उड़ीसा, महाराष्ट्र और गोवा, मध्य प्रदेश और राजस्थान। तो कौन सा स्टेट है दोस्तों? तो ये आप लोग का है महाराष्ट्र और गोवा का जो भी उच्च न्यायालय है वो साझा है दोस्तों। आगे देखिए, दोनों का उच्च न्यायालय एक ही है दोस्तों, महाराष्ट्र और गोवा का उच्च न्यायालय एक ही है। अब देखिए विश्व जनसंख्या दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व जनसंख्या दिवस कब मनाया जाता है? दो जनवरी, ग्यारह जुलाई, पंद्रह जुलाई, चौदह जून को। तो विश्व जनसंख्या दिवस कब मनाया जाता है? तो ये आप लोगों को मालूम होगा ये कब मनाया जाता है विश्व जनसंख्या दिवस दोस्तों। तो ये आप लोगों को ग्यारह जुलाई को मनाया जाता है विश्व जनसंख्या दिवस। आगे देखिए, देखिए ये पंचायत पंचायती राज से क्वेश्चन है दोस्तों, क्योंकि आप लोग को पंचायती राज से एक क्वेश्चन आप लोग को देखने के लिए जरूर मिलेगा दोस्तों। झारखंड के एग्जाम में कोई भी एग्जाम झारखंड में पंचायती राज से एक क्वेश्चन फिक्स रहता है दोस्तों, इसीलिए आप लोग को Jharkhand Mahila Supervisor में आप लोग Gk/GS में पंचायती राज से क्वेश्चन एक क्वेश्चन फिक्स रहेगा दोस्तों। तो देखिए क्या बोल रहा है क्वेश्चन में कि एक पंचायत समिति किस स्तर पर एक पंचायती राज संरचना का संचालन करती है? तो किस स्तर पर दोस्तों? तो ये करती है आप लोग को ब्लॉक स्तरीय निकाय पर करती है दोस्तों पंचायती राज समिति, जबकि जिला स्तरीय नहीं करते और ग्राम सभा में नहीं, इनमें से कोई नहीं, तो ब्लॉक स्तरीय निकाय में। अब देखिए हैंड इन हैंड नामक संयुक्त प्रशिक्षण सैन्य अभ्यास जो जीरो है का आयोजन भारत और किस देश के बीच में संयुक्त रूप से किया गया? तो कौन से देश के साथ किया गया है दोस्तों? भारत और कौन सा एक देश है? तो उसमें बांग्लादेश, चाइना, रूस और अमेरिका। तो ये कौन सा देश है दोस्तों? तो ये आप लोग को है आप लोग को चाइना देश के साथ। आगे देखिए, अब देखिए एक क्या है, मगध की राजधानी कौन सी है? तो मगध की राजधानी कौन सी है दोस्तों? तो ये मगध की राजधानी आप लोग को क्या है, प्रष्टि, प्रतिष्ठान, वैशाल, वैशाखी, गिरिव्रज या राजगिरी। तो क्या है दोस्तों? तो मगध की राजधानी क्या है? यहाँ देखिए तो राजगिरी है। कौन सा है? राजगिरी। इस वंश में पहले राजा बृहद्रथ का पुत्र एक जरासंध था, जिसने गिरिव्रज राजगिरी को अपनी राजधानी बनाता है। तो किसको? ये राजगिरी को।
अब देखिए, भारत में तंबाकू उत्पादन में प्रथम स्थान पर कौन सा राज्य है? तो प्रथम स्थान में कौन तंबाकू उत्पादन में कौन सा स्टेट है दोस्तों? तो ये आप लोगों को कौन सा स्टेट है? तो ये है आप लोग को आंध्र प्रदेश। कौन है? आंध्र प्रदेश दोस्तों, आप लोगों को जो तंबाकू उत्पादन में प्रथम स्थान में। देखिए ऑप्शन नंबर सी में है दोस्तों, option number C Andhra Pradesh. अब देखिए, क्या राष्ट्रीय स्टॉक एक्सचेंज की स्थापना संतुष्टि की गई है, संतुष्टि की गई है, सम्मिलित वही की गई है दोस्तों। तो राष्ट्रीय स्टॉक एक्सचेंज की स्थापना कौन की है दोस्तों? तो रंगराजन समिति, फेरवानी समिति, किरीट पारिक समिति, नचिकेत मोर समिति। तो कौन किए हैं दोस्तों? तो ये किए हैं आप लोग को। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो फेरवानी समिति की है। कौन किए हैं दोस्तों? फेरवानी समिति, इसकी स्थापना। अब देखिए, दक्षिण अफ्रीका में महात्मा गांधी द्वारा प्रकाशित पत्रिका का नाम था, क्या नाम था दोस्तों? Navjivan, Indian Opinion, Harijan, African News. तो क्या नाम था दोस्तों? दक्षिण अफ्रीका में महात्मा गांधी द्वारा प्रकाशित पत्रिका का नाम, तो क्या नाम था? तो ये आप लोगों को मालूम होगा दोस्तों, ये पत्रिका का नाम क्या था? तो ये इंडियन ओपिनियन था। तो चलिए दोस्तों, आज के लिए हम लोग यहीं तक समाप्त करते हैं, फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। आप लोग को Gk/GS का रेगुलर मिलेगा दोस्तों, इसलिए आप लोग ये प्रैक्टिस सेशन में आप लोग जरूर जुड़े रहिए दोस्तों। तो चलिए धन्यवाद।